नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल the active Tarun में। मैं हूं आपका दोस्त तरुण और स्वागत करता हूं आज की एक और बेमिसाल वीडियो में। देखिए, आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है एक nfo का अपडेट। nfo है लेकिन ये एक etf फंड है, म्यूचुअल फंड नहीं है, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड है जो कि आता है Motilal Oswal mutual fund house की तरफ से। इसका ऑलरेडी एक म्यूचुअल फंड स्कीम ना ऑलरेडी nfo उसका चल रहा है और उसकी वीडियो ऑलरेडी डली हुई है, तो आप उसको जाके देख लीजिएगा। अगर इसको देखने के बाद उसको भी जरूर देख लीजिएगा। तो आपके पास दो ऑप्शन रहेंगे कि आप etf के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं या आप करना चाहते हैं म्यूचुअल फंड के अंदर। दोनों सेम टू सेम है, बस फर्क यही है एक etf है और एक आपका म्यूचुअल फंड है, बस। तो जो etf है उसका नाम होने वाला है Motilal Oswal Nifty 500 momentum 50 etf। देखो नाम बड़ा सुना सुना सा लग रहा है। निप्पॉन इंडिया वालों ने भी भैया सेम फंड लॉन्च करा है, उनकी भी म्यूचुअल फंड की स्कीम अभी चल रही है nfo की, उसकी वीडियो नहीं देखी तो भैया उसकी वीडियो भी देख लेना। तो अभी देखा जाए तो दो म्यूचुअल फंड की स्कीम चल रही है और एक etf लॉन्च हो रहा है 16 सितंबर से। तो इसकी जो ओपनिंग है वो है 16 सितंबर से 18 सितंबर। तो 16, 17, 18 आपको सिर्फ 3 दिन मिलेंगे इसके अंदर इन्वेस्ट करने के लिए। जैसे एक आईपीओ आता है ना, आईपीओ के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए सिर्फ आपको 3 दिन मिलते हैं, ऐसे ही इसके अंदर भी सिर्फ 3 दिन ही है। तो अब बात करेंगे भाई इसका एनएवी क्या होने वाला है। तो देखिए एनएवी जब etf लॉन्च होता है कभी तो वो 10 रुपए पे हो जाता है, कभी वो 30 रुपए पे होता है, कभी वो 32 रुपए पे हो जाता है। तो etf की ना कहानी कुछ समझ में नहीं आती, तो इसलिए इसका जो एनएवी क्या होने वाला है लॉन्चिंग, उसके बारे में बताना अभी भैया मुश्किल है। तो वो तो जब लॉन्च होगा और आपको अलॉटमेंट होगी तभी पता चलेगा कि कितने प्राइस पे आपको अलॉट हुआ है। वैसे जहां तक मुझे ख्याल लगता है 10 रुपए या 30 रुपए, दोनों में से एक प्राइस होना चाहिए, ठीक है। आगे चलेंगे, मिनिमम इन्वेस्टमेंट है इसकी भैया 500 रुपए। आप इसमें लमसम करना चाहते हैं तो ऑब्वियसली बात है आपको मिनिमम 500 रुपए की इन्वेस्टमेंट होगी। एसआईपी तो देखो आपको पता है वैसे डायरेक्ट तरीके से होते नहीं है, जैसे हमारी नॉर्मल एसआईपी होती है, आप इसके अंदर दूसरे तरीके से एसआईपी कर सकते हैं, लेकिन अभी आप इसमें इन्वेस्ट करेंगे तो अभी आपको इसके अंदर लमसम ही करना पड़ेगा। तो मिनिमम इन्वेस्टमेंट है आपकी 500 रुपए, 1000, 2000, 5000, 10000 जितने भी आप चाहें इन्वेस्ट कर सकते हैं। एग्जिट लोड है इसका 0%, किसी भी तरीके के चार्जेस नहीं है। etf की सबसे बड़ी खास बात पता है क्या होती है, कोई चार्जेस वगैरह नहीं होते खास। जब मर्जी खरीदो, जब मर्जी बेचो, चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए रख लो, चाहो तो 10 दिन में बेच दो, 2 दिन में बेच दो, सेम डे में बेच दो, आपके ऊपर है। आप ट्रेडिंग के लिए यूज कर सकते हो etf को, स्विंग ट्रेडिंग के लिए यूज कर सकते हो, डिलीवरी ऑप्शन के लिए यूज कर सकते हो और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए यूज कर सकते हो। रिस्क थोड़ा कम रहता है, क्यों? क्योंकि इस एक etf के अंदर मल्टीपल ऑफ शेयर्स होते हैं, तो इसलिए होता क्या है कि एवरेजिंग जो है वो काफी अच्छी मिल जाती है। तो दोस्तों चैनल पे अभी तक बने हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबा दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट करना मत भूलिएगा। कमेंट करने से पता चलेगा कि भैया आपने वीडियो देखी है, तो भले स्माइल भेजे, वीडियो के अंदर कमेंट करें और लाइक भी जरूर करें। दो काम आपको जरूर करने हैं, कमेंट और लाइक। आगे चलता हूं, बात करते हैं भैया इसके रिटर्न्स की। तो रिटर्न्स के ऊपर आएंगे, उससे पहले बात करूं कैसे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है भाई Upstox का, उस पर जाएं, क्लिक करें और क्लिक करने के बाद आपको सीधा जाए जाओगे आप इनकी Upstox वाली कोई वेबसाइट में, वहां पे अपना फोन नंबर डालना और लिखा हुआ आएगा ओपन माई डीमैट अकाउंट। जैसे आप क्लिक करोगे ओटीपी आएगा और आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। उसके बाद सत्तर परसेंट काम आपका हो गया, तीस परसेंट बचा केवाईसी। उसके बाद आप उसमें लॉगिन करके अपना आधार कार्ड के थ्रू केवाईसी वगैरह करोगे, सारा ऑनलाइन है, आप करके दस मिनट लगेंगे आपका अकाउंट खुलने में, बस। सेम डे में आपका प्रोसेस हो जाएगा। कुछ प्रॉब्लम आए तो मुझसे पूछ सकते हैं। Life time free professional demat account होने वाला है, स्पेशली फॉर बिगिनर्स और जो आपके मॉडरेट यूजर है उनके लिए, ठीक है ना। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं रिटर्न्स की। रिटर्न्स कितना दे सकता है, तो देखो भाई, सबसे पहली बात ये निफ्टी 500 है। मैं पुरानी वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूं, जो नए व्यूवर है उनको फिर से बता देता हूं। निफ्टी 500 हमारा एक मल्टी कैप कैटेगरी का बेंचमार्क है, जिसमें 100 लार्ज कैप, 150 मिड कैप और 250 स्मॉल कैप कंपनी इंक्लूडेड है। मोमेंटम 50 जो इंडेक्स है उसका मतलब ये है कि जो ये 500 कंपनीज है ना, इसके अंदर जो 50 सबसे बेहतरीन कंपनीज है जिन्होंने पिछले 6 महीने में सबसे उम्दा प्रदर्शन करा है, सबसे अच्छे रिटर्न्स दिए, उनके अंदर पैसा इन्वेस्ट होगा। और ये लगातार चेंज होता रहेगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सेम कंपनियां रहेंगी, क्योंकि भैया जो बेकार परफॉर्म करेंगी वो बाहर हो जाएंगी इंडेक्स से, और जो अच्छी कंपनीज होंगी वो इंडेक्स के अंदर आ जाएंगी। तो उन्हीं 50 कंपनीज के अंदर आपका पैसा रहेगा। सबसे बढ़िया फायदा ये है। और रिटर्न्स की बात करें तो पिछले 5 साल में इसने 34% का रिटर्न दिया है। पिछले 5 साल में इसने 34% का रिटर्न दिया है इस इंडेक्स में, ये मोमेंटम 50 इंडेक्स में। तो देखो 34% का रिटर्न पिछले 5 साल में कोई कमी बात तो है नहीं, कम तो है नहीं, अच्छे, बहुत अच्छा रिटर्न है। तो भाई आप etf खरीदना चाहते हैं तो इसे खरीद सकते हैं, और अगर म्यूचुअल फंड स्कीम में जाना चाहते हैं तो मोतीलाल और निप्पॉन दो आपके पास ऑलरेडी है, nfo आ चुका है, चल रहा है, उसकी वीडियो भी ऑलरेडी है चैनल पे, आप जाके ट्राई कर सकते हैं, देख सकते हैं। अब इन्वेस्टमेंट करना है नहीं करना है वो सारे आपके ऊपर है, आपकी अपनी चॉइस है, ठीक है। अब थोड़े से काम की बात करते हैं। पहली बात, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को दबा दीजिए। दूसरा, अगर आप पोर्टफोलियो रिव्यू कराना चाहते हैं या पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं, या आपका एक टारगेट है कि 5 साल में, 10 साल में, 20 साल में, 25 साल में आपको 10 लाख रुपए चाहिए, 50 लाख रुपए चाहिए, 5 करोड़ चाहिए, 10 करोड़ चाहिए, आपका एक टारगेट है, तो उसको अचीव करने के लिए देखिए, देखो भाई, हम आपको हेल्प कर सकते हैं, हम आपका पोर्टफोलियो बना के देंगे आपके टारगेट के हिसाब से, जितना भी आपका टारगेट है। आप अपना जो एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो है उसे शेयर कीजिए हमारे साथ, या फिर नया बनवा लीजिए। जो भी उसमें काट छाट होगी वो हम आपको करके देंगे। मात्र चार्जेस है 1000 रुपये। डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल है, फोन नंबर भी है, उस पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। फोन नंबर पे सिर्फ व्हाट्सअप करना है, ईमेल आईडी है, और टेलीग्राम का ग्रुप है, कहीं भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं मुझसे, ठीक है। तो एक बार मौका जरूर दीजिएगा। अगर आपको किसी भी तरीके के अपने पोर्टफोलियो में विश्वास नहीं है तो भैया कोई भी प्रॉब्लम नहीं है करवाने में, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।